प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे एक इफ़ेक्टिव और अच्छी Assignment कैसे बनाते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं Assignment होता क्या है। Assignment एक स्पेशल टास्क होता है जो हमें टीचर या किसी अन्य द्वारा दिया जाता है। जैसे एस ए वन तक जितना सिलेबस हमने स्टडी कर लिया है, सीख लिया है, उसका प्रयोग करते हुए हमें एक Assignment बनानी है। Assignment का अर्थ सिर्फ प्रश्न का उत्तर लिखना नहीं है, बल्कि अपने नॉलेज को दैनिक जीवन से जोड़ना है। Assignment का सबसे महत्वपूर्ण काम है योजना यानी प्लानिंग। Assignment का टॉपिक क्या है, what is the topic of assignment, ये सबसे ज़रूरी है। अगर हमारा टॉपिक ही हमें क्लियर नहीं होगा तो हम Assignment बना ही नहीं सकते। जैसे उदाहरण के लिए बीज भोजन के रूप में, सीड्स एज फूड, या पत्तियां व जड़ें, लीव्स एंड रूट्स। आप प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, दांतों के बारे में भी Assignment बना सकते हैं। अपनी अपनी कक्षा के अनुसार आप अपना टॉपिक सिलेक्ट कर लें। जैसे ही आपने अपना टॉपिक सिलेक्ट कर लिया, आप उसका विश्लेषण करें, यानी उसके ऊपर खोजबीन करें। जैसे भोजन होता क्या है, हम भोजन करते कैसे हैं, भोजन के कंस्टिट्यूएंट्स क्या-क्या होते हैं, भोजन सामग्री कौन-कौन सी होती है, या प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, लाइट क्या होती है, लाइट कैसे चलती है, सोचें और खोजें। इसके बाद अपने टॉपिक से संबंधित आगे की जानकारी या सामान जुटाना, फाइंडिंग इंफॉर्मेशन और मटेरियल। आपके विज्ञान के टॉपिक में कोई प्रयोग है, एक्सपेरिमेंट है, कोई आपने गतिविधि करनी है, एक्टिविटी करनी है, या आप कोई अध्ययन करें, बुक स्टडी करें, कहीं से पढ़ें, या आपको कहीं विजिट करना है, यात्रा करनी है, या आप किसी से पूछ सकते हैं, इंटरव्यू कर सकते हैं। अब होता है शुरू Assignment को लिख, राइटिंग Assignment. और इसका सबसे पहला भाग है फ्रंट पेज, यानी प्रथम पृष्ठ। अगर आपका फ्रंट पेज सुंदर और प्रभावशाली होगा तो सबका ध्यान अपनी ओर खींचेगा, इसलिए सबसे बेस्ट होना चाहिए फ्रंट पेज। आप अलग-अलग तरह के रंगीन फ्रंट पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। प्रकार से एक चाप लगाएं, एक बड़ी चाप लगाएं और उसके बीच अपनी पाठशाला का नाम लिख लें, उसे अच्छे से रंग भर लें। इसके बाद आप अपने ब्लॉक, जिला और अपने प्रदेश का नाम लिख लें। इसके बाद जिस सब्जेक्ट में आप Assignment बना रहे हैं उसका नाम, जैसे Science, और फिर टॉपिक का नाम।
इसके बाद Assignment सबमिट करने वाले का डिटेल, जैसे नेम, क्लास और रोल नंबर। और आप Assignment सबमिट कर किसे रहे हैं, सबमिटेड टू, यहाँ पे आपके टीचर का नाम और नीचे रिमार्क्स के लिए जगह कि उनको आपकी Assignment कैसी लगी। ये फ्रंट पेज के कुछ और सैंपल, आप इनसे भी अच्छे फ्रंट पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। फ्रंट पेज के बाद आप इंडेक्स भी बना सकते हैं, यानी अनुक्रमणिका, जिसमें सीरियल नंबर, कंटेंट और पेज नंबर दिया होता है। इससे हमें किसी कंटेंट को को ढूंढने में आसानी होती है कि वो टॉपिक किस नंबर पेज के ऊपर है। और ये इंडेक्स आपकी हर किताब के शुरुआत में हमेशा होता है। जब भी आप कोई एक्सपेरिमेंट या एक्टिविटी करें तो उसके रिजल्ट का टेबल ज़रूर बनाएं। अपनी बात को ज़्यादा अच्छे से समझाने के लिए आप डायग्राम्स का इस्तेमाल खूब करें, क्योंकि इनसे आपका कंटेंट अच्छे से समझ में आता है, जैसे आप देख रहे हैं। अच्छी Assignment में आप सूचियों का इस्तेमाल कर सकते हैं, विभिन्न बीजों की सूची। अगर Assignment में आंकड़े एकत्रित किए गए हैं तो आप उन्हें प्रदर्शित करने के लिए ग्राफ भी बना सकते हैं। इससे Assignment और अच्छी बनती और कंपैरिजन करना, तुलना करना, ये ज़्यादा प्रभावशाली तरीके से दिखाया जा सकता है। अपने कंटेंट को बहुत अच्छे से दिखाने के लिए आप अलग-अलग रंगीन चित्रों का प्रयोग कर सकते हैं या सामग्री को भी वहाँ लगा सकते हैं। सारी Assignment लिखने के बाद आप कंक्लूज़न यानी निष्कर्ष अवश्य लिखें। पूरी Assignment में आपने क्या दिखाया या क्या सीखा या आपने क्या कार्य किया।